तो फाइनली ढूंढ ही लिया आपने, हाँ मुझे उम्मीद थी ढूंढ लोगे। तो आज की इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ class 9 math Chapter 3 की exercise 3.3। मेरा नाम है विजय, आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। तो चलिए शुरू करते हैं। एक्सरसाइज से पहले इसका इंट्रोडक्शन एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो इसके इंट्रोडक्शन में क्या है कि यदि हमें एक पॉइंट दिया हुआ है किसी प्लेन पे और उसके कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं तो उसको कैसे हम ड्रा कर सकते हैं वो देखेंगे। यानी कि if coordinates of a point are given, यदि कोऑर्डिनेट्स दिए हुए पॉइंट के तो हम उसको कैसे ड्रा कर सकते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो मान लेते हैं हमारे पास एक पॉइंट है ए जिसके कोऑर्डिनेट है फाइव कोमा थ्री। तो हमें फाइव कोमा थ्री ड्रा करना है कार्टेशियन सिस्टम पे, या फिर coordinate Geometry भी कह सकते हैं आप इसको। तो देखो five one two three four five और इस तरह से चलता रहेगा। यहाँ पे वन टू थ्री फोर इस तरह से, इसी तरह से नेगेटिव माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन माइनस टू, ये एक्स डैश होगा, ये वाई डैश, ये एक्स और ये वाई एक्सिस, ठीक है। उसके बाद पहले हमें फाइव, यानी कि जो पहले वाला पॉइंट है वो क्या होता है, वो होता है हमारे पास एक्स कोऑर्डिनेट, और कौन सी एक्सिस पे आता है, एक्स एक्सिस पे ही आता है। तो एक्स एक्सिस पे फाइव लेंगे, यानी कि ये रहा हमारे पास। तो अब हमें ड्रा करना है, तो हम यहां से क्या करेंगे, परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे। क्या ड्रा करेंगे, परपेंडिकुलर, इस तरह से। तो ये हमारे पास एक परपेंडिकुलर आ जाएगा, ये नीचे भी जाएगा इस तरह से। उसके बाद हमें थ्री पॉइंट दिया हुआ है, तो थ्री किसके लिए है, वाई कोऑर्डिनेट, और ये पॉइंट कौन सी एक्सिस पे आएगा, वाई एक्सिस पे, और पहले वाला एक्स एक्सिस पे आएगा। फाइव आ गया एक्स एक्सिस पे, अब थ्री वाई एक्सिस पे, यानी कि यहाँ पे पॉजिटिव थ्री ये रहा। तो यहां से आपको इसको बेस मान के, वाई एक्सिस को बेस मान के एक परपेंडिकुलर ड्रा करना है। तो वो अगर ये बेस है हमारे पास तो परपेंडिकुलर कैसे होगा, इस तरह से, तभी तो ये नाइन्टी का बनेगा। तो यानी कि यहां से हमारे पास परपेंडिकुलर जाएगा कुछ इस तरह से और यहाँ पे इस तरह से। तो ये दोनों जो लाइंस कह सकते हैं या फिर एक्सिस कह सकते हैं, इन्होंने जिस पॉइंट पे कट किया यहाँ पे, तो ये पॉइंट दिया हुआ है हमें ए, और इसके कोऑर्डिनेट क्या है, फाइव कोमा थ्री। तो बस आपको ये समझ में आ गया। सेम इसी पे बेस्ड जितने भी एग्जाम्पल दिए हुए हैं सेम इसी पे बेस्ड है। यानी कि पहले हमें एक्स एक्सिस के लिए एक परपेंडिकुलर ड्रा करना है उस पॉइंट से, और फिर वाई एक्सिस के लिए जहां पे दोनों कट करेंगे वो पॉइंट क्या आ जाएगा, गिवन पॉइंट। तो ये हो गया हमारे पास इंट्रोडक्शन। अब डिस्कस करते हैं इसकी एक्सरसाइज।
Exercise 3.3 का question number first, first question is in which quadrant और on which axis do each of the point minus two comma four, three comma minus one, three minus one आएगा यहाँ पे, minus one comma zero, one comma two and minus three comma minus five lies. Verify your answer by locating them on Cartesian plane. तो हमें बताना है कि कौन से क्वाड्रेंट में या फिर कौन से प्लेन में ये लाई करते हैं ये कोऑर्डिनेट्स। तो देखो पहले तो क्वाड्रेंट देख लेते हैं, जहां पे जीरो होगा वो क्वाड्रेंट में लाई नहीं करेगा, वो बेसिकली एक्सिस पे लाई करेगा, ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे जीरो है, ये कौन सी एक्सिस पे लाई करेगा? देखो वाई कोऑर्डिनेट या फिर वाई एक्सिस तो क्या है जीरो, तो एक्स कोऑर्डिनेट दिया हुआ है या फिर एक्स एक्सिस, तो ये लाई करेगा एक्स एक्सिस पे, बाकी सारे क्वाड्रेंट में लाई करेंगे। मैंने आपको बताया था क्वाड्रेंट का सिस्टम, हमारे पास चार क्वाड्रेंट होते हैं, एक, दो, तीन और चार। पहले क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव, ड्रा भी कर सकते हैं आप, यहाँ पे पॉजिटिव, नेगेटिव, नेगेटिव, सॉरी यहाँ पे पॉजिटिव आएगा और यहाँ पे नेगेटिव। तो पहले क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव, दूसरे क्वाड्रेंट में पहले एक्स एक्सिस लेते हैं या फिर एक्स कोऑर्डिनेट लेते हैं, तो पहले नेगेटिव फिर पॉजिटिव। तीसरे क्वाड्रेंट में दोनों नेगेटिव, चौथे क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव। अब इससे कंपेयर कर सकते हो आप, माइन पहले माइनस है फिर प्लस है, पहले माइनस है फिर प्लस है, तो ये सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। उसके बाद पहले प्लस फिर माइनस, पहले प्लस फिर माइनस, यानी कि देखो पहले प्लस है फिर माइनस, ये फोर्थ में आएगा। उसके बाद ये तो एक्सिस पे आ गया। उसके बाद है दोनों पॉजिटिव, तो दोनों पॉजिटिव है तो कौन से क्वाड्रेंट में आएंगे? फर्स्ट क्वाड्रेंट में। दोनों नेगेटिव तो थर्ड क्वाड्रेंट में। ये तो आप याद कर सकते हो, दोनों पॉजिटिव है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, दोनों नेगेटिव है तो थर्ड क्वाड्रेंट। और उसके बाद बस आपको ये पता होना चाहिए कि कुछ इस तरह ग्राफ बनता है। अब हम इसको कोऑर्डिनेट पे शो करते हैं इन पॉइंट्स को, इन कोऑर्डिनेट्स को। देखो पहला हमारे पास माइनस टू कोमा फोर, तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, zero one two three four five and so on. और इसी तरह से minus one minus two minus three minus four so on. इसी तरह से यहाँ पे minus one minus two minus three minus four और plus one plus two plus three plus four. अब हमें पॉइंट क्या दिए हुए हैं, minus two comma four. Minus two यानी कि यहां से आप एक परपेंडिकुलर ड्रा करोगे, नीचे भी, और यहाँ से प्लस फोर यानी कि यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रा होगा, यानी कि ये एंगल 90 डिग्री और यहाँ से ये एंगल 90 डिग्री। इन्होंने जिस पॉइंट पे कट किया लेट से ए, तो ए के कोऑर्डिनेट क्या आ गए माइनस टू कोमा फोर, इसको हम ए मान सकते हैं, तो ए के कोऑर्डिनेट आ गए माइनस टू कोमा फोर, हमने रिप्रेजेंट कर दिया। कौन से क्वाड्रेंट में आया, सेकंड क्वाड्रेंट में। अब थ्री कोमा माइनस वन, तो पहले थ्री यहाँ पे इसको परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे इसके लिए, और फिर माइनस वन के लिए, यानी कि ये रहा माइनस वन, तो ये इस पॉइंट पे कट करेगा लेट से बी, तो बी के कोऑर्डिनेट क्या आ गए थ्री कोमा माइनस वन, और ये कहाँ पे लाई कर रहा है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, और ये कोऑर्डिनेट आ गए लेट से this is B. C हमें ड्रा करना है तो माइनस वन और फिर जीरो इसी पे होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा सी पॉइंट, ये जो आपको गोल सर्कल दिख रहा है, डॉट दिख रहा है यहाँ पे। अब डी देख लेते हैं, वन कोमा टू, वन यानी कि यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रा होगा और टू यहाँ से ऐसे, तो इस पॉइंट पे कट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा डी, जो जिसके कोऑर्डिनेट है वन कोमा टू। तो हम इनको रफ कर सकते हैं यहाँ से। अब उसके बाद लास्ट, और ये कौन से क्वाड्रेंट में आ रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। लास्ट आ गया हमारे पास ई पॉइंट माइनस थ्री और माइनस फाइव। देखो माइनस थ्री ये रहा हमारे पास, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रा होगा, और माइनस फाइव कहीं पे यहीं पे आएगा, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रा होगा। ये दोनों इसको यहाँ पे कट करेंगे, लेट से E point minus three comma minus five, और कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, थर्ड क्वाड्रेंट में। तो इस तरह से आप इनको इजीली सोल्व कर सकते हो। ये ग्राफ, ये यहाँ पे थोड़ा आपको रफ लग रहा होगा, लेकिन अगर आप इसको ग्राफ पे ड्रा करोगे तो ये क्या है, नीट एंड क्लीन ड्रा होगा। अब next question number second, plot the point x y given in the following table on the plane choosing suitable units of distance on the axis। तो हमें प्लॉट करना है x y पॉइंट्स को, यहाँ पे x दिया हुआ आपको, यहाँ पे y। अगर x माइनस दो है और y आठ, यहाँ पे minus one seven zero minus one point two five one three three minus one. और यहाँ पे आपको एक बात और कही गई है क्या, कि आपको सूटेबल यूनिट्स लेनी है, यानी कि जो डिस्टेंस लेते हैं हम यहाँ पे, तो हम क्या ले लेते हैं बेसिकली, जैसे हम बनाते हैं जीरो वन, तो आपको यूनिट अपने हिसाब से सेट करनी है ताकि ये एग्जैक्ट ड्रा हो जाए। तो हम मान सकते हैं कि जो हमने एक बॉक्स लिया वो हमने पहले के लिए मान रहा हूं मैं, इसके लिए दो यूनिट का ले लिया, क्या किया, दो यूनिट का। तो इससे क्या होगा, देखो ये आ गया हमारे पास माइनस टू, फिर माइनस फोर, यहाँ पे टू फोर इस तरह से आएगा। और उसके बाद y एट है तो टू फोर सिक्स एट, तो इस तरह से आप ले सकते हो इनको। तो अब हमें माइनस टू और एट को ड्रा करना है, तो माइनस टू यहाँ पे, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रा होगा हमारे पास, और फिर एट से, तो एट यानी कि ये रहा, तो ये यहाँ पे कट करेगा इस पॉइंट पे, तो ये पॉइंट क्या आ गया माइनस टू कोमा एट। यानी कि आप चाहो तो एक यूनिट का भी ले सकते हो, लेकिन दो यूनिट जब मुझे पता है ये भी दो से डिवाइड हो रहा है, ये भी दो से, तो यानी कि मैं दो यूनिट का ले सकता हूं। तो इस तरह से हम इसको ड्रा कर देंगे। अब इसी तरह से अगर सेकंड की बात करें तो सेकंड क्या है, माइनस वन और सेवन। देखो माइनस वन है हमारे पास, यानी कि यहाँ पे minus one, minus two, minus three, और ऊपर क्या है सेवन, यानी कि वन टू, आप इसको इस साइड लिख लेना क्योंकि यहाँ पे हमें इसको शो भी करना है, तो one two three four five six seven. तो यहां से आप क्या करोगे, एक परपेंडिकुलर ड्रा करोगे, और सेवन से भी क्या करोगे, एक परपेंडिकुलर ड्रा। इन्होंने इस पॉइंट पे कट किया तो ये कोऑर्डिनेट क्या आ गए माइनस वन कोमा सेवन। इसको आप नाम दे सकते हो लेट से बी, तो बी के कोऑर्डिनेट क्या आ गए माइनस वन कोमा सेवन। अब इसी तरह से जीरो और माइनस वन पॉइंट टू फाइव, तो यानी कि एक यूनिट को हम ले लेते हैं। देखो एक यूनिट को मैं पॉइंट टू फाइव ले रहा हूं, कितना पॉइंट टू फाइव, तो उससे फायदा क्या होगा, देखो यहाँ पे हमें, यहाँ पे तो लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि x तो जीरो है, यहाँ पे आपको लिखना है यानी कि पॉइंट टू फाइव वो भी माइनस में है, तो यहाँ पे आप ऊपर लिख सकते हो पॉइंट टू फाइव, यहाँ पे पॉइंट टू फाइव, यहाँ पे माइनस पॉइंट टू फाइव और यहाँ पे प्लस पॉइंट टू फाइव, फिर पॉइंट फाइव, फिर पॉइंट सेवन फाइव, और ये सब क्या है माइनस में, उसके बाद वन वो भी माइनस का, और उसके बाद minus one point two five. Y देखो एक्स एक्सिस तो हमारे पास दिया हुआ है जीरो और y axis minus one point two five, यानी कि इस पॉइंट पे आएगा, let's say this point is C, तो सी के कोऑर्डिनेट्स क्या आ गए zero comma minus one point two five. तो इस तरह से हम इनको ड्रा कर सकते हैं। आप इनको इस तरफ भी लिख सकते हो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट वन कोमा थ्री, तो इसको देखते हैं कैसे ड्रा करेंगे।
देखो ये तो सिंपल दिया हुआ है बिल्कुल, पहले वन तक यानी कि वन टू थ्री इस तरह से वन टू थ्री और यहाँ पे थ्री तक वन टू थ्री, यहाँ पे एक्स डैश, यहाँ पे वाई डैश और ये वाई। तो यहाँ पे पहले आपको एक्स एक्सिस दिया हुआ है वन, तो यहाँ से आप क्या करोगे, परपेंडिकुलर ड्रा करोगे और फिर y दिया हुआ थ्री, तो थ्री से एक परपेंडिकुलर ड्रा करोगे, इस पॉइंट पे कट किया लेट से d, तो d के कोऑर्डिनेट क्या आ गए वन कोमा थ्री। इस तरह से आप इनको डॉट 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 से दर्शा सकते हो। अब लास्ट आ गया थ्री कोमा माइनस वन, तो यहीं पे शो कर लेते हैं। थ्री थ्री है हमारे पास, ये रहा, तो यहां से आप एक परपेंडिकुलर ड्रा करोगे और माइनस वन यहाँ पे आएगा, तो आप यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रा करोगे, इसने कट किया इसको इस पॉइंट पे, तो ये पॉइंट क्या आ गया ई, और इसके कोऑर्डिनेट क्या है थ्री कोमा माइनस वन, तो ये ई आ गया, ये डी। तो इस तरह से हम इनको इजीली ड्रा कर सकते हैं। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।